कि हिंदू धर्म बिसंता मुलक समाज है, ये जहर के समान है, इसमें छुआ छूत, भेद भाव, उच निच की भावना है, ये जिम्मेवारी जो हिंदू धर्म के लोग हैं उनको हटाए जाए और पुरा का पुरा बोधिष्ट को दिया जाए, ये अधिकार है अमारा, ये रागमनी जैसे और यूत को लेकर के और सर्वर, गुलाम सर्वर जैसे लोगों को लेकर के हम इसको बदलेंगे, यहां रानी तिक नहीं, बलके काम की पूजा होगी, नमस्कार, मैं प्रिश कुस्वा, फश्ट वियार जारखन देख रहे हैं, बहुत धर्म के सभी लोग प्रिश कुछा है, वहां पर जो अन जाती के लोग का कबजा है, तथा कतित ब्राहमन समाज के जो लोग है, उनसे मुक्त कराने के लिए सम्मेलन बुलाया गया है, अब देख सकते हैं, मंच पर यहां पर बड़े लोग ब्रिजमान है, पूर्व मंतरी में यहां पर देख सक और तमाम लोग है जो यहां पर इकठा हुए हैं, बारी-बारी से बात करेंगे उनसे कि आखिर क्या कुछ मसला है, इकठा हुए है, सभी लोग से बात करेंगे, आज आप लोग गांधी मैदान में इकठा हुए है, क्या कुछ देखें? देखिए 1949 में समिधार बनने के पहले अंत्रिम सरकार ने काला कानून बोध गया जो बोध बिहार है उसमें किया है कि जब बोधिस्टों का जगह है फिर चार हिंदू और चार बोधिस्ट को देने का क्या उचित है इसलिए पुरा का पुरा ये जिम्मेवारी जो हिंदू धर्म के लोग है उनको हटाये जाए और पुरा का पुरा बोधिस्ट को दिया जाए ये आम लोग का डिमांड है मैं ये कहना चाहता हूँ कि हिंदू धर्म विसंता मुलक समाज है ये जहर के समान है इसमें छूआ छूट भेद भाव उच निच की भावना है जिबकि बौधिस्ट धर्म जो है समानता सुतंता उ भरातुट की भावना के अधार पर नाधारी थे इसलिए मैं तमान पिछडे दलित और आदिवासियों का आवान करना चाहता हूँ मुसल्मान भाईयों का भी आवान करना चाहता हूँ कि बहुत धर्म में आवें क्योंकि बहुत धर्म समता मुलक समाज है इसमें सभी जाती संपरदाय के लोग का कल्यान होने वाला है और ये मैं भारव सरकार और बिहार सरकार से पुर्योर मांग करता हूँ कि इस जो काला कानून बोधगया पर लागू है तो समाज करें और नहीं तो जन आंदोलन होगा और तमाम पिछड़े हैं दलित हैं मुसल्मान हैं आदिवासी हैं सभी लोग बहुत धर्में गरंग करेंगे मेरे मेरे पिता अमर सही जगदेव साद ने नारा दिया था दस का साथ से नब्बे पर नहीं चलेगा नहीं चलेगा सौमे नब्बे सोसित है नब्बे भाग हमारा है उन्होंने सपस्ट कहा था कि हिंदू धर्मे मैं जन्म लिया हूँ लेकिन मैं बहुत धर्म गरंग करूँगा लेकि उसके पहले ही जो सोसक और संबनती लोग उनको दिन दाड़े लाखों लोग के बिच हत्या कर दिया मैं भी घोसना करता हूँ इस बात का कि लोग को और्णाइज करेंगे पिछले धलित को और्णाइज करेंगे और जब मास स्केल पर जनता समझदार हो जागी बहुत धर्म में हम लोग बहुत धर्म गरंग करेंगे आप भी हिंदू जे आप भी हम मैं भी बताना कि पहले करें कि हिंदू धर्म में बहुत खुगा चूत है बहुत धर्म अच्छा है बिलकुल अच्छा है इसलिए मैं कहा कि तमाम जो बैकवर्ड है दलीत है अदिवासी है मुसल्वान है उसको एक जूट करेंगे और जल्दी जल्दी नहीं बहले तमाम जो बैकवर्ड है दलीत है मुसल्मान है यादिवासी है उची जात के जो गरीब लोग है वो तमाम लोग को बहुत धर्म गरहन करने के लिए मुखातिप करूँगा और सब लोग तयार हो जाएंगे तो लाखो लाख लोग के सामने बहु हाँ बिल्कुल गवर्णर को भी देंगे और मानिय मुख मंतरी के हाँ भी डेलिगेस जाएगा तमाम यहाँ पे बहुत धर्म को लेकर लगातार यहाँ पे जो इकठे हुए हैं और लोगों से भी बात करेंगे आप लोग आज गांधी मैदान में उपश्तित हैं मंदीर जो जो कभजा है उसको छुडाने के लिए क्या तुस्का है? हम बिहार के लोग जो बाहर रहते हैं विदेसों में घुमते हैं हमें सरम और बिज्टी होती है तो उस हालत में बिहार के बोध गया और राजगीर और लूबनी का एक कोरिडोर बनना चाहिए इसका डबलप्मेंट होनी चाहिए इसके लिए बिहार की सरकार को और सेंट्रल गुलाम सर्वर जैसे लोगों को ले करके हम इसको बदलेंगे यहां रानी तिक नहीं बलके काम की पूजा होगी और उसके लिए हमें बोध गया का जो अब बीटी एक आपके बिहार के अंदर क्या दूसे दूसे राज्जों के बच्चा के पढ़ रहे हैं या एजूकेशन ले रहे हैं या नोकरी कर रहे हैं आप नोकरी करने के लिए बारत के अनराज्जों में और बिस्प के अनी रिष्टों में जाते हैं आपके अगर डबलप मेंट होती तो आज हमारे बिहार का तमाम बच्चे बिहार में ही डवलप करता तो ये हमें और आपको मिल करकर के आन बांसान बनाना होगा और वहां बांसान गोतम बुद्ध की जो धरती है उसको सीचने से उसकी बिकास करने से और जो राजगीर से बुद्ध गया है जो फल्गु नदी है पैसे की कोई कमी नहीं है लेकिन आपकी नियत ठीक नहीं है यहां बहुत सारे संगटन मना करके नेतागिरी खाली करते हैं बड़े-बड़े भाशन करते हैं लेकिन काम करने के नाम पर वो जो है बगले जागते हैं और इसलिए डॉक्टर दुआ 40 साल के बाद बिहार में आ करके आपको दो साल में दिखाएं तमाम जो लोग है वो बहुत मंदिर जो बहुत गया में है उसके पे जो कपजा जो और लोका है उनको लेकर लड़ाई लड़ रहे हैं कर रहे हैं कि जो बहुत धर्म के जो लोग हैं उनका उन पे कपजा होना चाहिए जो अन जातिक जो ल पनोर्मा ग्रुप जो सोचता है वो करता है आपके अपने सपनों का आश्याना ये लो मुह मिठा करो आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया अब हम पुर्णिया वापस जाएंगे जॉब छोड़ दिया है मतला ये घर कैसे चलेगा हम करेंगे क्या और माबाबुजी क्या बोलेंगे इसलिए मैं एक और मिठाई का डबा लाए अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है लेकिन पुर्णिया में हम रहेंगे कहाँ अपना घर भी तो नहीं है वहाँ इसलिए तो एक और मिठाई का डबा अलग से लाया हो अपने पुर्णिया में घर ले लिया है पुर्णिया के e-homes panorama में पुर्णिया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama बड़ा घर, आलिशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के सब अड़े अब क्यों मुमीठा करवा रही हो क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे है घर वापसी की खुशी पुर्णिया में e-homes panorama के संग